पाकिस्तान के लाहौर में 28 अप्रैल की रात जबरदस्त बवाल हुआ। इमरान खान की पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष और पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के पूर्व सीएम चौधरी परवेज इलाही के घर में पुलिस गेट तोड़कर जबरन घुस गई। करप्शन केस में घिरे परवेज इलाही को गिरफ्तार करने पहुंची पुलिस ने बख्तरबंद गाड़ियों से घर का दरवाजा तोड़ने की कोशिश की। दरअसल लाहौर के जहूर इलाही रोड इलाके में स्थित परवेज इलाही के घर में दाखिल होने के लिए पुलिस और एंटी करप्शन की टीम बख्तरबंद गाड़ियों के साथ पहुंची। मेन गेट से घुसने के बाद पुलिस ने चौधरी परवेज इलाही के घर का दरवाजा भी लात मारकर तोड़ दिया। हालांकि पुलिस को इलाही नहीं मिले, लेकिन उनके परिवार और स्टाफ के 11 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। ऐसे में इलाही के घर पर पुलिस कार्रवाई की इमरान खान ने निंदा की है। PTI चीफ ने ट्वीट कर कहा कि परवेज इलाही के घर पर छापे की कड़ी निंदा करता हूं। घर में मौजूद महिलाओं और परिवार के सदस्यों तक का सम्मान नहीं किया गया। हम अपनी आंखों के सामने पाकिस्तान में लोकतंत्र को खत्म होता देख रहे हैं। संविधान, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों या लोगों के मौलिक अधिकारों का कोई सम्मान नहीं है। केवल जंगल और फांसीवाद का कानून है। बता दें कि परवेज इलाही पर 12 करोड़ के घोटाले के आरोप में मुकदमा दर्ज है। इसी मामले में उनकी जमानत की मियाद खत्म हो रही थी, जिसे कोर्ट ने आगे बढ़ा दिया, लेकिन इसके बावजूद पुलिस चौधरी परवेज इलाही को पकड़ने के लिए उनके घर में घुस गई।